नमस्कार किसान भाईयो मैं भारत एगरी से आपका अपना गजंदर पटेल किसान भाईयो आज भारत एगरी के एगरी जुगार में हम जानेंगे हमारी फसलों में सलफर के महद एवं उसके फाइदों के बारे में किसान भही उसलपर हमारी दलवनी फसलों के लिए तिहनी फसलों के लिए अनाजवाली फसलों के लिए बहुती महदुपून घटक्त है आईए जानते हैं इसके पाइदे पहला पाइदा यह है पौदों की पत्तियों में क्लोरोफिल बनाने में साहिक होता है जिससे पत्तियां हरी होती है दूसरा किसान भायूत दल्हनी पसलों में इसका अपना ही अलग महत्व होता है इसके द्वारा पौधों की जड़ों में राइचोबियम कल्चा यानि छोटी छोटी गार्णे बनती हैं जो बातावरं से नाइट्रोजन को अपसोसित करके पौधों को उपलत कराने में साहिक होती है सलफर हमारी फसलों में तेल की मात्रा बढ़ाता है सलफर की उपस्तिती से हमारी फसलों में नाइट्रोजन एबं फास पूरस की जो अपसोसन समता होती है वो त्रीव होती है सलफर, अमीनो एसिट का अनिवारे भाग होने के कारण, पौधों में प्रोटीन एबं अनिद्रब बनाने में साहिक होता है, यह मसालमे वाली फसले जैसे जीरा, प्याच, लेसुन, मेर्च, आधी में, गंद, तीकापन, एबं सुगंद के लिए जाना जाता है, इसका प्रिय आधे ग्रीकी इडूटेल को सब्सक्राइब आना ना बोले, और ने बात